Hello students, welcome to RNM Academy channel. Students, आज का problem है GTO examination का winter 2022 और subject code है 110013. Question इस प्रकार दिया है, 2 points A and B are 100 mm apart, point C is 75 mm away from A and 60 mm away from B, draw an ellipse passing through A, B and C. Also, draw normal and tangent at a point of 30 mm from the major axis. इस question का weight is 7 marks दिया है, और मैं rough drawing करके आपको दिखाता हूँ, और वही steps follow करके आप dimensional drawing बना दिजिए. चलिए solution स्टार्ट करता है. Students, इस problem की method समझ लो, मैं problem का जो data दिया है, उसके अनुसार rough drawing करके आपको explain कर रहा हूँ. सबसे पहले line A, B दी है, जिसकी length है 100 mm. तो देखिए, मैं पहले एक horizontal line बनाने वाला हूँ, यह horizontal line, और उसकी length है 100 mm. तो A, B एक line draw कर दो, length उसकी रहेगी 100 mm. अभी एक point C है, जिसका A से distance है 75 mm, और उसका B से distance है 60 mm. तो मैं क्या करता हूँ, A को center लेता हूँ, और 75 mm length जितनी radius, 75 mm की length radius set करता हूँ, और एक arc लगा दूँगा. A से यहां तक का जो arc है, वो 75 mm है. और फिर मैं नई radius set करता हूँ, 60 mm, और center पकटने वाला हूँ B, तो यहां से जब मैं arc लगा हूँ, तो वो 60 mm की radius होगी. यह दौनों जो का आर्क है, उसका intersection point C होगा. तो A से C का distance है 75, और B से C का distance है 60 mm. तो ऐसे एक triangle तयार हो जाएगा. 100 mm, 75 and 60. अभी यह triangle है, तो उसमें से तीनों point में से पास होता हुआ एक हमें ellipse draw करना है. तो करेंगे क्या, अभी आगे step समझ लो. A, B का जो mid point है, decide कर दीजे, 50 mm के distance पर आएगा. तो A point जो center point है, उसको में O कहने वाला हूँ. C और O के बीच जितनी भी length है, आप measure कर दीजे scale से, C और O के बीच, join कर दीजे, और उतनी ही length नीचे भी extend कर दीजे, यहाँ तक. मानलों कि यह 40 है, तो 40 mm नीचे extend कर दीजे, यह दोनो length equal होनी चाहिए. तो एक line बन जाएगी, अभी यह line और यह line, यह जो point है, उसको मैं कहता हूँ D, तो AB और CD, AB मेरे लिए major axis हो गई, CD minor axis हो गई, और वहाँ से मैं एक parallelogram तेयर करने वाला होगी. कैसे करेंगे? तो AB को parallel, आपके पास roller है, तो AB को parallel एक line यहाँ extend कर दीजे, horizontal line, AB को parallel और C में से पास होती हुए एक line यहाँ से वे कर दीजे, फिर CD को parallel और A में से पास होती हुए एक line बनेगी, ऐसे, CD को parallel यहाँ B में से पास होती है एक line बनेगी, तो वैसे एक parallelogram तेयर हो जाएगा, जिसका मैं नाम देता हूँ P, Q, R, S, rectangle की जगब parallelogram और यही parallelogram में हम ellipse generate कर सकते हैं, ellipse कैसे करेंगे, तो अभी में पहला quadrant जो है P, C, O, A, तो O, A को मैं equal division में divide दो, आप मेज़र, आप इसकी length मेज़र कर दो, और मान लो कि मैं 5 पार्ट में divide करता हूँ, आप जो भी length है, उसको equal part में divide कर दीज़े, तो 1, 2, 3, 4, 5, 5 पार्ट में divide किया, वहीं 5 division यहाँ भी equal होने चाहिए, 1, 2, 3, 4, 5, तो यहाँ से मैं numbering कर रहा हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, और वहाँ वैसे P में से, तो 1 डेश, यहाँ में 2 डेश, यह 3 डेश, यह 4 डेश, और 5 डेश, ऐसे points में लेंगे, equal division है, मान लो कि यह 60 है, तो 60 divided by 5, तो 12 mm का होगा, मान लो यहाँ 50 है, तो 10 mm का पार्ट होगा, तो equal divisions होने चाहिए, अभी C से 1 डेश को connect कर दो, C को 2 डेश से connect कर दो, C को 3 डेश से join कर दो, C को 4 डेश से, और 5 डेश से तो है, फिर सामने वाला जो point है, D, D और 1 में से join करके, एक straight line बनाईए, D और 1 आने चाहिए, और वो पहली line को intersect करना चाहिए, ऐसे, D और 1 में से join करो, और एक point यहाँ मिलता है, वो अमारे लिए P1 होगा, फिर D और 2 में से join करके, एक extended line बनाऊ, जो यहाँ join मिलेगा, वो P2 है, फिर D और 3 को, तो वैसे आप point जोड सकते हैं, यह parallelogram method है, P3, वैसे D और 4 को, तो यहाँ P4 मिलेगा, और एक खुद point P5 है, तो यह सभी points को जब आप join करते हैं, मैं अलग color से join करके दिखा रहा हूँ, वैसे, तो ellipse का 1 4th part तयार हो गया है, और वही method repeat करनी है, बाकि 4 division के लिए, वैसे यहाँ भी कर सकते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, और यहाँ भी, 1-2-3-4-5-5, 1-2-3-4-5, और यह जो procedure यहाँ की, वही procedure यहाँ करनी है, जोइन कर दीजिए, ऐसे, फिर D से जोइन करें, ऐसे, 1, 2, 3, तो यहाँ भी कव मिलेगा, वो ellipse का दूसरा part होगा, और सेम procedure नीचे भी करनी है, नीचे के लिए, वैसे ही, यहाँ 5 पार्ट में डिवाइड करता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, तो यह 1-, 2-, 3-, 4-, और 5-, और वैसी procedure आप कीजिए, तो यहाँ भी कव मिलेगा, reverse order में, जैसे, मैंने यहाँ C से जोइन किया, तो यहाँ आपको D से जोइन करना पड़ेगा, D1, फिर D2, D3, D4, and D5, और फिर C से आप जोइन कीजिए, तो यहाँ भी कव मिलेगा, इस तरह से, लाइक दिस, और फोर्थ पार्ट यहाँ भी मिलेगा, सो प्रोसेस कैन भी रिपीटेड, लेकिन आपको एग्जामीनेशन में, इस प्रॉब्लेम का वीट इज ध्यान में रखना है, अगर साथ यादस मार्ट का प्रॉब्लेम है, तो चारो कव कम्प्लेट करना जरूरी है, दर्वाइस चार मार्ट का है, तो एक पार्ट कम्प्लेट करके दिखाई है, और फिर लिख सकते हैं, वीद दस प्रोसेजर, वी केन कम्प्लेट दी, remaining three parts क्योंकि time बहुत ही consumption होगा तो इस method को अच्छी तरह से समझ दिजे इसी method का एक problem मैंने हमारा जो playlist है मेरी channel पर projects engineering curves उसमें एक ellipse का curve इस तरह से मैंने dimensionally draw करके समझाया है ellipse through three points ऐसा title है ellipse construction passing through three points तीन point में से pass होता होवा ellipse कैसे हम draw कर सकते हैं तो उसकी link भी मैं दे रहा हूँ description में तो वो problem dimensionally draw किया तो वो भी समझ दिजे ये भी समझ में आ जाएगा कोई doubt है, query है तो comment section में जरूर लिखे, मिलते है next video में, thank you for watching thank you very much अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और आप मेरी चैनल पर नए है तो please मेरी चैनल को like किजे, share किजे और subscribe जरूर किजे thank you very much